यह कहानी आज से बरसों पहले एक दिवाली की राज से शुरू होती है एक तरफ सारा का सारा शहर रोश्णियों से चक्मगा रहा था और दूसरी तरफ सिर्फ एक घर में अंधेरा था यह लाल टैन क्यों जला रखी है? लाइट काट दी गई है सारे शहर में रोश्णिय है बस इसी घर में अंधेरा है हर घर में खुशिया है इसी घर में मातम है यह आई तुम्हें क्या हो गया लक्षमी? चंद दिनों की तकलीफ ने तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया है यह चंद दिनों की तकलीफ नहीं जिन्दगी भर का रोग है, नजाने वो कौन सी मन्हुज गड़ी थी, जिस दिन में अपने अमीर बाप का घर छोड़कर इस नर्क में चली आई, मैं पुछती हूँ, आखिर मेरे बाप के घर जाकर रहने में तुम्हारी कौन सी इज़त कम हो जाएगी, मैं बैमान धन्वान क घर जवाई बन कर नहीं रह सकता, तो आज ये फैसला करना होगा, तो मैं अपने बीवी और बच्चा चाहिए, या गरीबी की भटी में जोंक देने वाले अपने उसूल, मैं अपने उसूलों के बगार जिन्दा नहीं रह सकता, तो ठीक है, मैं ही इस नर्क को छोड़कर अ लो, संभाल अपना बच्चा, और साथ में ये सुहागराद का दिया हुआ लॉकेट भी फिर उसके बाद, लक्षपी ने अपने पिता के कहने पर, पहला श्पती सिंग के साथ सिविल मेरिज कर ली रामदाल अपने बेटे संतोष को लेकर एक नए महले में रहने लगा, जहां उसे शांती से बेहन का प्यार मिला, दिन, महीने, साल बीद गए, और संतोष दस वश्का हो गया साई बाबा, गरिबी और सच्चाई के कारण मा ने बापो को छोड़ दिया, मुझे छोड़ दिया, तेरे संसार में मा बच्चे को भी छोड़ जाती है, अगर वो मुझे मिले, तो मैं उससे पूछूँगा, कि बोल मा, तुझे वापस कितने में खरीदा जा सकता है, तेरी संदोश ही क्या, हम में से किसी को भी पता नहीं, आपकी पतनी कहा है, कैसी है, गड़े मुर्दे उखाड़ने से क्या फाइदा है, शांती बेहन, मैंने अविनाश और सारिका का नाम संदोश के स्कूल में लिखा दिया है, संदोश बेटा, कल जाती वक्त इन दोनों को भी स आप इन तो हमें संभाला है, और कितने हैसान करेंगे मुझ पर, करतव ये निभाना एहसान नहीं होता, शांती बेहन, एहसान तो आपके है मुझ पर, मैं चला जाता हूँ, तो आप संदोश की देख़ाल करती हैं, क्या ये कम है, अच्छा, मैं चलता हूँ, यूनियन की मी किस ने किया ये राम-राल, शैप बबाद, मुझ खुछ ने बालू मुझे कुछ ने अवज़ा, अरु ऋंख भर शैप, ये लॉकेट ये रोककेट, बाबा, पीठे, इसमें तेरी मान की और मेरी तश्वीर है, इसे खुल कि धेख लो नहीं, नहीं, मैं लॉकित कभी नहीं कोलूगा, मैं अपनी मान की सुरत कभी नहीं है राम लैल की मौत के बाद संतोष को शान्ती ने अपने बेटी अविनाश और बेटी सारिका के साथ बड़े प्यार से पाला बच्पन से संतोष के सिर्फ दो ही शौक थे कविता करना और मशीनों से खेलना संतोष की रगों में अपने पीता की तरहां मेहनत और इमानदारी के उसूल कूट कूट कर भरे हुए थी सिर्फ माही उसके जीवन का ऐसा खाव थी जिसकी टीस उसके मन से नहीं जाती थी यलो मैं एक के दस नहीं लेता मेरी मुझदूरी सिर्फ एक रुपया बनती है ओ, बड़े खुद्दा लड़के हो, क्या नाम है तुम्हारा संतोष आरे, को यह आए आरे, को यह आए जी, बोलिए, फर्माईए मुझे भिकारी की नहीं, किसी मिर्स्तरी की दूरत है, गारी खराब होगिए जी, मैं ठीक किये देता हूँ तुम? जी, बोलिट खोलिए लक्षमी, हमारा इखलावता बेटा कुन्दन रोए, यह अच्छी बात देता हूँ लाँ, इसका मुग इदा लाओ देखा लक्षमी, दो गूट अंदर गया और हमारा कुन्दन खामोश हो गया सहब, गाली ठीक हो गई, स्टार्ट कीजे गुट, वेरी गुट, क्या हो गया था? सहब, तार का तार से रिष्टा होता है, इसकी क्या किमत? यह वही लड़का है, जो दस का एक और एक के दस नहीं लेता, क्यों बेटे? अब फिर भी? जी, अगर मैं किसी कीमत के लाइक हूँ, तो मेरी तरफ से इस रोते हुए बच्चे को शराब नहीं, दूद पिलाईए इतना खुद्दाल लड़का है, हमारे मुपे तो तमाचा मार गया, अब कुनत के बापो, कुनत के बापो, कुनत के बापो आप हमारे एक सवाल का जवाब देंगे, पूछे, आप बेचेन क्यों है, और इस बेचेनी की वजा, वजा, दुनिया का मेला, आदमी अकेला, जगए जगए पे फूख, बेरोजगारी, बलादकार, रस्टा चार, चारों और मुर्चाए, निराश, चेरे, चेरों की चिताएं, चिताएं जिन में आग नहीं, धुआ है धुआ, इसलिए तो मैं आज मैं बेचेन हूँ, यार मैं बेचेन हूँ आज मैं बेचेन हूँ यार मैं बेचेन हूँ यार मैं बेचेन हूँ ये महद तनहाईयां दर्द की अंगडाईयां मौत की परचाईयां आज मैं बेचेन हूँ, आज मैं बेचेन हूँ अगर आप ऐसा महसूस करते हैं तो मैं आपसे पूछती हूँ कि आप अपनी बात को अपनी जजबात के सैलाग को निजाम के दरोदिवार ते क्यों नहीं पहुंचाते हैं दरोदिवार यहां तरवाजा है कहां बस दिवारें ही दिवारें हैं और जब भी इन दिवारों पर नजर डालो तो एक खुक्मनामा सा चिपका हुआ नजर आता है जिस पे हमेशे यही लिखा होता है गीत गाना है मना मुस्कुराना है मना मुस्कुराना है मना सर उठाना है मना आज मैं बेचेन हूँ आज मैं बेचेन हूँ यार मैं बेचेन हूँ हम, आज मैं बेचैन हूँ, यार मैं बेचैन हूँ La-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a झाल झाल ये तो जिन्दगी नहीं जिसको जी रहे हैं हम आसे कोई भी नहीं भुटके रह गया है दम चल रहा है कारवाँ चल रहा है कारवाँ चल रहा है कारवाँ चल रहा है नौजवाँ सो रहे है रहमाँ यार मैं बेचैन हूँ आज मैं बेचैन हूँ यार मैं बेचैन हूँ यार मैं बेचैन हूँ वेल आम सॉरी थेंक्यू हमारे बीमारों खराब मिल को ठिक करने के लिए फॉरण से कितने ही एक्सपर्ट आये हैं लेकिन वो ठिक नहीं कर सके और आप एक मामलिस इंचिनियर जिसे कोई तजुर्भा है नहीं है वो के ठिक करेगा मैडम जिन लोगों की इजादे बिमार हों मैं उनका कुछ नहीं कर सकता लेकर आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं आपकी खराम मिल जरूर ठिक कर दूँगा नॉनसेंस इस नॉनसेंस की क्या सेंस है यह यह मैं बताती हूँ नमस्कार हलो हमारे फोर्मेन हरी सिंग ने तुमारे बारे में बहुत कुछ बता दिया है बहुत अच्छे आदमी हूँ संतुष तुम वही हो ना जो एक के दस और दस का एक नहीं लेते आपकी यादाश की प्रशंसा कैसे करूँ जीवन की अच्छी बुरी घटनाओं को मैं सिर्क डाइरी में ही नहीं बलके अपने मन में भी लिख लेती हूँ अच्छी बात है संतुष यह मेरे स्वर्गी पती के छोटे भाई आज्यापाल नमस्कार नमस्ते और यह मेरी भती जी यह उनसे मिल चुका हूँ इनकी बेटी और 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 मैं अपनी ममी का एकलावता बेटा वैसे नाम से नहीं वैसे भी कुंदन हूँ कुंदन बेटे मिस्टर संतोष को नौकरी का एपॉन्मेंट लेटर दिलवा दो नहीं आंटी बेटी तुम अच्छी तरह से जानती हो कि भावी का फैसला बेरुकुल अटल होता है और वैसे भी बच्चों को बड़ों के मामले में दाखल नहीं देना चाहिए मिस्टर संतोष तुम कुंदन के साथ जाकर एपॉन्मेंट लेटर लेलो और कल से हमारी बीमार मिलका काम शुरू करता हो जी बहुत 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 धन्यवाद आये चलिए नॉंसेंस भाईया अपने बीमार मिलके ब्लूप्रिंट पर उस समय तक लगे रहेंगे जब तक उसके बीमार पुरसे नदर ढूण लें तब तक आप लोग दखाने वाले हैं नहीं मुझे भूख लगी मैं खा रहा हूँ हाँ मगर एक बात है भाईया की बीमार मिलकर ठीक होगे ना तो भाईया की बड़े जयजयकार होगी पर मैं भी कोई कुरसे पकड़ लूँगा आरे आज तक जो भी कुछ बना है जो भी कुछ किया है उसी के कारण तो हुआ है कभी अपने आपी किया तुने कुछ मा एक बार कुरसी तो मिल जाए फिर वही कुरसी हाई हाई बड़ी कुछ चीज है यह कुरसी मिलेगी मिलेगी लेकिन पहले भाईया के बीमार मिल की सोचो कसम यूनियन की आपने वरकर्स तो बुला लिया मैडम लेकिन यूनियन लिडर होने के नाते मेरा यह फर्ज है के आपको बतला दू कि यह फैक्टरी चले या ना चले आपको एक मिने की तरहा देनी पड़ेगी हाँ कसम यूनियन की आंटी मुझे शक की नहीं यकीन है इतने काबिल इंजिनियर इस मिशिन को ठीक नहीं कर सके तो यह नौ सिख्या क्या करेगा यह नौ सिख्या नहीं यह वो है जो एक के दस और दस का एक नहीं लेदा मैं इसे बहुत मुद्द से जानती हूं और अब तुम भी जान जाओगी एमद भाई जरा पावर अन करना अंटी आप मुझे यह दिखाने वाले कि यह काका जरा जरा यह थाड़ा देना यह लापतर मैं तुम्हें यह दिखाना चाहती थी देखो तो संतोश को है कितना स्मार्ट एक हतोड़ा मार कर दी मिल स्टार्ट काम अब जहां रुकेगा हा तोड़ा वहां चलेगा तुमने इन बीमार मशीनों में जान डाल दे इसी खुशी में आज हम एक शांदार पार्ट काश ऐसा बेटा भरवान हर मां झा achieving करिए आग收 कराड़ा José मुझे तो शखिम भलके यकिन था खंटी इंजिनियर को नहीं किसी अजरी को पकड़ के ले आए-दे लेकिन आपने मेशिन चेट करके हमारा दिल चेट Digital वा वा भूल लेकर पूल आई पूल कर मैंने कहा पूल तो तो मेरी जान फूल से होता है क्या वैसे यह फूल आप से ज्यादा खुबसूरत नहीं यह फूल आप खुद अपने हाथों से मेरे कोड में लगाएंगी यह मैं खुद ही तकलीफ कर दो इसका जवाब में कई बार दे चुकी हैं बड़ी देर लग लगहे को तो आप जाने आप यह एक अवड voyal को पणिभी तो उन्हे आज आप मैं अशतर दे काम हैं को मते हैं यह चोन खुद लगजू और ही सदोष भाम कर चंभ थेय को पूल को करूं आज आप खुद थिख आखि़ नंगा पूल को favour की श्त बाध है, श्तय रख्रिक कि मेरे पास काम नहीं भाईया की जैकेट में वो फूल वाली जगा खाली है भाईया आप तो जानते हैं कि ये फूल किसे दिया है मैं के जानू बनो मत भाईया लो बैट तरी Excuse me Mr.. क्या नम बताया था भाईजी अविनाश Mr.. अविनाश ये बत भूलिये के रच्णाजी मेरी चुचेरी बहन है I'm so sorry sir I'm sorry I'm sorry Sir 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 और आप ये मत भूलियेगा मेरा मतलों याद रखेगा ये मेरी बहन है मुन्नी सारी का Really? बहुत बड़े आदम है नमस्ते करो पुंदल बाबू अरे बैन इतनी खुब्सूरत और तुम है खर तुम कहते हो तुम आ लेते हलो अरे आप कुछ लेदी दे बर्या एक डोट लाओ नहीं सेरगर जी वैससे मैं एक बहुत इसाफ को इंसान हुची दिल में होता कह देंगा अब देखे ना मेरी माँ को बरसों से सिरफ एक ही चिंता है कि मेरी शादी नहीं है लेकिन मैं क्या करूँ मुझे कुई काम की लड़की नहीं अब किसी को देखने के बाद लगता है कि मेरी माँ की नमना पूरी हो जाएगी यह नहीं सर हाई हाई आपके हाथ में खाली ग्लास कुछ अच्छा नहीं लगता सर स्वारी सर लीजिन अच्छा सर मैं कल दिन में बारे बज़े आपके पास आजा हूँ हम हम आजा यह रहा तुमारा आफिस और यह रही तुमारी कुर्सी थैंक यू वेरी मज़ सर हाई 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 रहे कुर्सी कौन है इस दुनिया में जिसे तेरी जुरूरत नहीं अपने इस नई उमिद्वार को स्विकार करो और हाँ मैं तुछ पर बोज़मन कभी नहीं बैठूगा बलकि तेरा बोज़ अपने सर पर उठाके रखूगा हाई रहे मेरी माशूद है मेरी जाने दमन्ना पाजा ले ले मुझे अपनी आगोश में अरे ले ले हाँ कवें कुता मैंने चप्रासी को बुलाया था कुत्ते को नहीं तू कहा से आगे है आउट आउट अबे दफा हो जा दफा हो जा हाई वह कमभक्त अभी टेबल पर बैठा है थोड़ी देर के बाद मेरे सर पर बैठाया क्या है हाई हाई कुता कुर्सी पे कुत्ता कहेंगे निगल बाग रचनी आप कि देखे ना क्या जमाना गया कुत्ते आकर कुर्सी पे बढ़ने लगे और ये कुत्ता मेरे कुर्सी पे बैठ गया ये तो इसका हक है लेकिन आप इस दफतर में कैसे घुशा है क्या है क्या है कि आज कि मैं भी कुत्ता बन गया हूने वलाज़ी कुत्ता बन गया अजिए जी कि आपका ये कुट्टा जो है बहुत प्यारा है चो चुईट है लगता है किसी 16 साल की बाला की छलचलाती जवानी की तरह है लगता है कुट्टों से आपको बहुत लगाऊ है नहीं जी नहीं जी ये मेरी सहली का कुट्टा है पीछे पढ़ गया था इसलिए साथ ले आई वर कमाल है अभी तो आप कुट्टों की बहुत तारिव कर रहे थे मारिया गोली कुट्टों को देखे मैं नोगरी आपकी करता हूं कुट्टे की थोड़ी मैं तो आप वो खुश कर नहीं कोशी कर रहा था है ओ आप मुझे तो खुश नहीं कर पाए लेकिन लगता है मेरे अविश बहुत वजवल है हाँ सो तो है ही हो गया ना कैसे आप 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 नहीं आप आप कैसे मैं अच्छा हूं आप कैसी है ना आगे मत बढ़ियेगा क्यों के इस मशीन में करन का लोड़ बहुत ज्याता है आगे बढ़ेगी तो जिपक जाएगी मैं भी तो यह चाहता है क्या कहा आप ने आंटी ना आपको उस शेट में बुलाया है तो फिर जलिए आये क्यों शर्मा जी हाँ हूल दड़ जी अरे वह क्रंट वाली बात सुदी सुझी तो मैं उस पर एक दुमदारदोह सुना तो तो तैने पिस्भीबार भी सुनाया था मैं चार लेंड सुना रीयों हूं सुना तो सुनौ दो स्टेरियो है सर्मा जी या रसना स्करेंट बनके संतोष के चिपकनों चावे है अब के होएगो मैं बोलो संतोष की कविता को तो कुछ नहीं बिगड़ेगो पर रसना को फ्यूज उड़ जावेगो संतोष भईया को मालकिन ने बुलवाया है संतोष जी क्या ये मुम्किन है कि दिवाली तक हम अपने एजन्टों को 20,000 तक थान सप्लाई कर सके मालकिन शायद आपको मजदूरों के हाथों की ताकत का अंदादा नहीं मैं समझी नहीं अगर आप अपने नफे में से उनको उनका इस्सा दें तो दिवाली तक 20,000 थान के 40,000 हो सकते हैं वो कैसे मजदूर साथियों कुछ यह नहीं तीन महीने का बोनस देखा वड़ यू मीन सिर्फ बोनस ही नहीं खाने पीने के साथ मेडिकल एड कब में दोबस्ती करना पड़ेगा हमें मन्जूर है तो समझी है आज से ही काम शुरू मशीने दिन रात चलेंगी हाँ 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 क्या बात हां बस अ पर खड़िये घर जाने के लिए बस का इंतिजार कर रह रहे हैं ऐसी के बात हैं कमाल करती हैं हिखिख ऐब समय पर हमगरी से जाए वार बस से एवार आज अप्रेंगरें यह लीजी चालगि आप अपो से भष्य के रॉसको पर थे एज पर कोन्सी बात कर रहे हैं दो बेड़ी, बेड़ी अर्थ, मतलब यह रचना जी ने तो, संतोष जी की जैकिट में गुलाब का फूल लगा दिया लेकिन संतोष भाईया रचना जी के जूडे में गोबी को फूल भी नी लगा नहीं अरे वाट, तुम तो बहुत एक्पैड होगी हो बहुत कल्दी है अब हचब दरा जरा लेफ को लेकर क्लब के अंदर दे क्लब में क्यों अरे भाई लोगों को मालूम तो कि तुम कितनी अची गारी चलने लगी हो हाँ उल्लर अजी यह लिए पानी दे अज़िए अची मैंने आपको कितनी बार समझाया कि आप मेरे लिए इतना कश्ट मत कहिए तो यह सब क्या करूं मैं तुमभक दिल मानता है नहीं यह सुरिंदर यह सब देख के क्या कहेंगे लोग क्या ना क्या यही कहेंगे प्रेम रोग तुम भी दूप में इतनी देर गाड़ी चिलाते चिलाते ठक गई होगी कमान, have a train, कमान, नहीं, मैं शराब नहीं पीती, एक लास पानी मिलेगा अज पानी तो आजकल बड़े गरों में कप्ड़े दोने वने के लिए इस्तमाल किया जाता है, ब्यास भुजाने के लिए नहीं, कमान, नहीं, मैं चांदा था तुम शराब नहीं पीती, इसलिए मैं तुम्हरे लिए औरंज लेकरा है, कमान, इत लिए औरंज, सुंग लो, अ संतोष भाईया, संतोष भाईया, मसीन भी कड़ गई है, चल दी आना, आया, पहले में स्विच आफ कर दो, कर रहे हैं, सुरिंदर, उल्लेड, खाना ने आओ, यहीं खालेंगे, लाते हैं, जल्दे, सुरिंदर, रेचना जी का संतोष भाईया की जूटी रोटी खाने का मत मतलब तो मैंने साफ नजर आरी हो है, की रसना जी संतोष जी को डारेक्ट किस नहीं कर पाई ना, तो यह इंडारेक्ट किस हो रहे है, क्यों तुमने, मैं दुनिया को मोरी खाने की काबिल नहीं रहूंगी वीस हजार की बजाए, साथ हजार गांठे का प्रते याड हुआ है, देख लीजिए, जियां, फादा ही फादा है, अविनाश, हमें तुम्हारे भाई संतोष पे गर्व है, मजदूरों के इलाम, काका, तरगिनना इस लिफावे में कितने रुपए हैं, चाड़ सबीस, मतल ऊक्ते भी तो, मनिम जी का इसमें कोई दोष नहीं, और कि दोशी है, तो मालखिन है, मालखिन, ये तो वही करते हैं, जो उन्हें कहा जाता है, हम में ऐसे कोई बोनस नहीं लेगा, हाँ, कोई नहीं लेगा, हाँ, का कर रहा है या आपको तो बोनस पूरा मिलेगा ना अविनाश सवाल मेरा नहीं सवाल इन गरीम मजदूरों का है जिन्होंने तिन रात अपना पसीना बहाया मादा पूरा किया अब अगर ये बोनस लेंगे तो पूरा लेंगे निकिन इसका अच्छा नहीं होगा संटोष अंजाम किसका अबिनेर्श अपने भाई को समझाओ कि यह आप समझते नहीं है अगर मैं तुम्हारा बड़ा भाई हो न तो यह सब मज़दूर तुमारे भाई हैं अगर कुछ दिलवा सकते हो दो इनको इनको इंका हग दिलवाओ बगर आप तो जानते है सब कुछ मालकुन के हाथ में और मालक हाथ हुए और के दूख टाउट की आने दो देखना हम अपना उसकों यह कैसे लेते हैं हाँ हाँ έχει हम भापने बाप यह कैसा बाई है अरे अपना नहीं तो कंसेंगर सेली नौगरी कर सचाओ महां का सोचाaders। क्यू सोचे किया सोचे किसके लिए सोचे आपने तीन महिने का इनओ किया है . कि हमें उस वादे से कहा इंकार है एक मालकिन एक महिने का बोनस देकर तीन महिने के बोनस पर दसकत लिये जाएं क्या यह इमानदरी है धोका धड़ी नहीं बिल्कुल जूट और धोका धड़ी है चार दिन बंबई क्या गई पीछे से सारी बाते उल्टी सुल्टी हो गई संतोष हम मजदूरों को तीन महिने का बोनस यकीनन देंगे बलकि यही नहीं हम तो यह सोच रहे हैं उनके रहने के लिए खुले हवादार मकान सहित के लिए हस्पताल और बचों के लिए स्कूल खोलेंगे मजदूर सिर्फ हमारे बाजू ही नहीं बलकि हमारे सुक्चैन के पेड की जड़े हैं लेकिन लेकिन क्या लेकिन आजकल हमारा हाथ तरह तंग है जो भी माल हमने स्प्लाई किया था उसका एक पैसे भी अभी तक वापस नहीं मिला हम मुझदूरों को उनका बोनस देंगे अब आज किसा देंगे देखा जो मैं न कह सकी मेरे बेटे कुंदन ने कह दिया है और बस उनको बस इतना कह दो बाई के एक महिने का बोनस अभी ले ले ताके देवाली के तहवार हासी खुशी बना सके मालकिन क्या मैं विश्वास कर लूं कुंदन का वादा हमारा वादा है मुझे आपसे यही उमीद थी चलूं धन्यवाद ममी यह तीन महिने का बोनस, स्कूल, हास्पिटल, क्वार्टर वगारा वगारा यह सब आप पुरे करने वाली एक है पागल हो गया हुतुम जब बादों पे देश, समाज और हुकूमते चलाई जा सकती है तो फिर यह मिले क्यों नहीं चलाई जा सकती वाह, यह ग्रेट पमी, यह ग्रेट किन यादों में खुए हो? रचना जी, क्या पूछा आपने? मैंने कहा किन यादों में खुए हो? यादों में उन यादों में जिन से मैं बहुत दूर भाग जाना चाहता हूं उन यादों में जिन में और डूप जाना चाहता हूं दिवाली की रात है, सारा शहर खुशिया मना रहा है और तुम यह आकेले बैठे हो, क्यों? रचना जी, हर अकेलापन अपने साथ अपनी परश्चाहिया रखता है मैं हर वो आइना तोड़ देती हूं, जिसमें भीड हो या सिर्फ अकेलापन हमने भी आइने के सौ टुक्ले किये, एक में भी तरहा थे, सौ में भी अकेले मेरे साथ चलोगे? कहां? जहां दिल से दिल की बात हो सके रचना जी, मैं कुछ दिनों से देख रहा हूं और महसूस भी कर रहा हूं कि आपके कदम उस रास्ते पर बढ़ रहे हैं, जिस पर चलके आप मन्जिल तक नहीं पहुंच सकती क्या मतलब? मतलब यह एक रचना, रचना रचना है और कवीता कवीता संतुष, मेरी मन्जिल क्या है? मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूं तुम कवीता से प्यार करते हो न? यह तो बहुत खुशी की बात है मेरी सहली बहुत खुश किस्मत है यह आँखों से आँखों का मिलना है क्या? बिना बोले ओटों का हिलना है क्या? मुझे इनका बतलब तो समझाईए खयालों में फूलों का हिलना है क्या? न यूँ चुप रहो मुझे को आवाज दो मुझे घुट के मरने की आदत नहीं बताओ तुहीं बताओ तुम्हें प्यार कैसे करूं मुझे प्यार कैसे करूं मुझे प्यार करने की आदत नहीं मैं जैसा भी हूँ, हाँ, जैसा भी हूँ, सामने हूँ खड़ा मुझे कुछ चुपाने की आदत नहीं बताओ तुम्हें प्यार कैसे करूं मुझे प्यार करने की आदत नहीं मुझे इतनी फुरसत मिली है कहा जो पढ़ता तुम्हारे नयन की गजल मुझे आज लगता है सच मान लो ये चहरा नहीं है गुलाभी कहल ये दिल कैसे चोरी किया जाएगा मुझे दिल चुराने की आदत नहीं क्लिब लगता है क्लिब लगता है मुझे कुछ हुआ हुआ है पता है तुम्हें बड़ी नम हवा है पता है तुम्हें बदन जल रहा है रगों में मगर लहू चब गया है पता है तुम्हें लो सर जुक गया है तुम्हें क्या फबल लो सर जुक गया है तुम्हें क्या फबल मुझे सर जुकाने की आदत नहीं मैं जैसा भी हूँ हाँ जैसा भी हूँ सामने हूँ खड़ा मुझे कुछ छुपाने की आदत नहीं बताओ तुम्हें प्यार कैसे करूं मुझे प्यार करने की आदत नहीं आग लग गई है सरकार माय बाप हुजूर कहने को यह दफ्तर का हिसाब है वैसे मुनीम दीन दयाल जी के सीधा जेल का वारंट है देख लिजिए कैसे कैसे अरे हुजूर ऐसा चक कर चलाया है कि मुनीम दीन दयाल पर बड़ी आसानी के साथ आप पच्चास हजार रुपे गवन का इल्जाम लगा कर उसका सर अपने किसी भी फटे पुराने जूते में प्रिट करके मामला हीट कर स अद्मी को बैइमान साबित करने करे मुझे क्यों का बताइए कभी पूछना भी नहीं बर्कुरदार इस आपस में परसनल सेकरेटरी के बाद तुम्हारे लिए मैनेजर की कुरसी खाली है हुजूर आपस की बात है मेरी नजर तो जनरल मैनेजर के कुरसी पे लगी हुई है हुजूर मुनीम दिन्द्याल को अंदर भेज़ दू यह जा अरे पिट्राइब अब देखता हूँ यह काविता मेरे हाथों से कैसे फिस लेगी मेरे हाल पर तरसकाई है मेरे हाल पर तरसकाई है मैं एक बेपारी हूँ सौधागर बो सौधा करोगे कहिए मैं क्या कर सकता एक हाथ से यह किताब ले लो और दूसरे हाथ से अपनी कलौती बेटी कविता का हाथ मेरे हाथ में दे दो यह नहीं हो सब्सक्राइब ऐसा होगा ऐसा ही होगा दिन्द्याल अविनाश पुलिस को टेलिफन करके बला लो अंकल जी यह 50,000 रुपय का गवन कुंदन से शादी मेरे पिता जी कुछ बेहर्शी में बढ़ बढ़ा रहे हैं हाँ बैटी तुम्हारे पिता जी पर 50,000 रुपय का गवन का इल्जाम है मेरे पिता जी एक रुपय की बहिमानी नहीं कर सकते यह सब जूप है यह सच है बैटी कुंदन के पास इसका सुबूत भी मौजूद है देखो बैटी अभी तहीं के बाग मालकिन के पास नहीं पहुंची है अगर तुम कुंदन से शादी के लिए हां कह दो तो यह बात यहीं रफा रफा हो सकती है कुंदन से शादी यह कभी नहीं हो सकता मैं किस जनम दिया है इस मोके पर मैं आपको एक खुश्कबरी सुनो आप पर गबन का कोई इल्जाम नहीं है वो सब जूट था उन दन से मेरे रिष्टे की बात पक्की है नहीं नहीं यह नहीं हो सकता कवीता और संतोष को छोड़ दे कह कहूं के लिए हम तो मश्यूर थे देखते देखते घम जदा हो गए कह कहों के लिए हम तो मश्यूर थे देखते देखते घम जदा हो गए बात कुछ भी नहीं बात कुछ भी नहीं बात है भी बहुत तुम जदा हो गए हम जदा हो गए कह कहों के लिए हम तो मश्यूर थे देखते देखते घम जदा हो गए मौफ करना अगर कुछ बुरा भी लगे इस जवानी का कोई भरोसा नहीं हा नहीं हाँ नहीं हा नहीं हा नहीं एक सजदा तुम्हें हमने क्या कर लिया तुमने समझा कि तुम तो खुदा हो गए कह कहों के लिए हम तो मशुर थे तुम तो साहिल में जूडा सवारे गए हम तला तुम्हें कश्ची उतारे गए हम तला तुम्हें कश्ची उतारे गए हम तला तुम्हें कश्ची उतारे गए तुम्हें गजरे बने हमने आसु चुने फर्ज दोनों तरफ से अधा हो गए फर्ज दोनों तरफ से अधा हो गए उन दिनों के मजें इस घड़ी के से तम तब भी संतोश था अब भी संतोश है तब भी संतोश था अब भी संतोश है अब भी संतोश है वो तराने जो तुम तक ही मैं दूद थे आज सारे जहां की सदा हो गए कह गहों के लिए हम तो मशुर दे देखते देखते घंजदा हो गए देखते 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 घंजदा हो गए ऐसा लगता है कि हजूर का मिज़ाज कुछ बिगरा हुआ है मेरी कोक में तुम्हारा बच्चा पल रहा है और मैं उसकी मा बनने वाले हूँ अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तो मैं अपने आपको भी मार डालूगी और तुम्हारे बच्चे को भी और इसका इल्जाम तुम्हारे सर आएगा हम यह भी बरदाश कर लेंगे यह क्या भी अखुपी कर रही हो ऐसी नादानी खुदा के बास्तर मत करो बेटा तुम कान है मेरा ना मेहमद भाई है हुजूर आपके मिलका का दिना मुलाजिम हूँ तुम कान होते हैं हमारे बीच में आने वाले के कास्त देखे हुजूर मैंने सब कुछ सुन लिया है सब समझ लिया है मुन्नी संतोष भाईया की बहन है इस नाते मेरी भी बहन हुई एक भाई की हैश्य से इतजा कर रहा हूं हुजूर इस बेगुना का हाथ थाम लीचिये मैं आपके हाथ चोड़ता हूँ क्यों बोलोगे वही करूगा आप मुन्नी से शानी करें बहात हूँ भगवटphon की कस्म खाता हूँ लेकिन मेरी सिर्फ एक हिर्टजा है यवार किसी और को नहीं मालूब होने चाहिए सनंतोष को भी नहीं शेरा, ये अहमत भाई जरूरस से ज्यादा ही मेरे बारे में कुछ जान गया है उसका जिन्दा रहना में जहत लिए ठीक नहीं है तुम उसका कांटा खेंचता हो एंबेट खेंचता जरूरी Колहे सब्यास ही मैं कहल परावालागुस हमें कि व्यनकी नियुक्ति है अधे Μेल, तुम कि दिला खेंचता थे लिएृमा रखेंचता नहीं एमद भाई हमारे बहुत बुराओ वे बॉनासूध। युड़ के भाट शाट लिए इंग है इसे लगता है जैसे जैसे हमारा दाया हाथ कट गया हूँ रो मत बैदी धीरजे को बस दूआ करो एहमद भाई की आत्मा को जन्नत नसीब हो चलो चलो कि असीब्स घाल प्रिय। अबू अबू देखो ना चालने को क्या हो गया एहमद मिया एहमद मिया एहमद मिया उठो मैं आ गया हूँ नहीं उठोगे सारी जिंदेगी मेरा कहना मानते रहे आज नहीं मानोगे एहमद मिया में जाक्की पीशते रहा हो तो तुम मेरे बहरे बत्चों की परवरिष करते रहे पालते रहे उनको आरे वार्व मारना ही तो मुझे मार देता बेरे भाय को क्यों मारा अब तेरे बहतिछों की परवरिष कौन करेगा। कौन दिख्बाल करेगा उनकी मैं तो कैदी होने के हैसियत से मुझे तो इतना वक्त नहीं दिया कि मैं तेरी जनाजे को कंदा दे सकूँ कौन देगा तेरी जनाजे को कंदा बोल कों देगा मैं दूमा कंदा अब भई मेरे यह वियाद रखो यह बच्चे हतीम नहीं हुए तुम संतोष भाई संतोष भाई हुए अब मेरे नाम किसे जानते हैं मरहुम भाई साब जब भी जेल में मिलने आया करते थे हमेशा आप ही कर दिक्र करते थे उनके लिए उपर अल्ला और जमीन पर आप थे बस मुझे आपसे एक बात की इजाज़त लेनी है इजाज़त है मैं मालकिन से एमद भाई की मौत का मौफजा लेना चाहता हूँ मालकिन से मौफजा क्या हुआ कुछ नहीं कभी कभी पागिल्पन का एक दोरा से सवार हो जाता है मुझ पर मैं मैं संदा नहीं मैं बताता हूँ आपको सत्यप्रकाश जी ने कौन सत्यप्रकाश सत्यप्रकाश जी मालकिन के पुराने यूनिन के लीडर थे मैं भी मालकिन के मिल में काम करता था वो मालकिन है ना वो गरीब मजदूरों का लाखों रुपए हडप कर गए थी संतिप्रिकार जी को किस तरह पता चल गया और उनको ये भी मालम पड़ गया कि मालकिन अपनी तिजोरी के अंदर बंद अपने काले धन्दों का एक खास रिकॉर्ड रखती थी सत्यप्रिकार जी नहीं सोचा कि अगर वो रिकॉर्ड हमारे हाथ लग जाए तो हम लोग मालकिन पर दबाव डाल कर मजदूरों का हक मांग सकते हैं हमने वह हासिल करने की कोशिश की लेकिन लेकिन पकड़े गए फिर हालकिन का एक खास आदमी है शेरा उसने सत्यप्रिकार जी का कतल कर दिया और उस कतल के इलजाम में मुझे फसा दिया और जेल भिजवा दिया मैं कुरायरे पाक की कसम खा के आप से कहता हूं जो कुछ मैंने कहा है सौफी सधी सही है संतोष एहमद बाई जैसे दो कॉड़ी के मजदूर के लिए तुम हमसे जगड़ा मोलने रहे हो मजदूर और दो कॉड़ी का ची ची अलकिन भूलें आपने कहा तक मजदूर सिर्फ आपके बाजू नहीं बलकि आपके सुकचैन के पेड़ की जड़े हैं अलकिन जिस दिन जड़ें सुक गई न उस दिन आपके सुकचैन का पेड़ सुक जाएगा तूट जाएगा मेरे पास भाशन सुनने का वक्त नहीं है तो मेरी प्रात्ना सुन जीजिए कहो अपना वादा पूरा कीजिए कौन सा वादा आपने अभी मजदूरों को तो महीने का बोनस आव दे एमद भाई काम करते वक्त मरा और यह भी सुन लीजिए कि एमद भाई गिरा नहीं उससे गिरा गया उसका सबूत अच्छा सबूत सुबूत मैं ले आया हूँ मैडम यह देखिए पोस्तमाटम रिपोर्ट इसमें साफ लिखा है कि एमद भाई शराबी कबाबी था शराब जोड़ अरे एमद भाई एक सच्छा मुसल्मान था पांच वक्त की नमाज पढ़ता था ऐसे नेक आदमी पे ऐसा कलंक लगाना महा हाँ पाप है अभी नाश आयाप अपनी आखों से पढ़िये ने पोस्तमाटर रिपोर्ट लेकिने क्या लिखा है इसमें कितने रिश्वत दी इसके लिए कितना खर्च किया मालकिन ने सिर्फ 9000 रुपए अभी नाश बोलने दीजिना इसे खामोश वक्त से डरो मालकिन वक्त लक्षमी देवी से डरता है यह तो वक्त ही बताएगा पक्वास बंद करो और दवा हो जाओ यहां से माई यहां कुछ पला और रुका मेरा भी तम घुच जाएगा तुम्हें इसी वक्त लौकरी से निकाल दिया जाता है मेरी जिंदगी पे आप अविनाश आज से तुम्हारी तरक्य है संतोश का बंगला तुम्हारा उसकी कार तुम्हारी मालकिन लेकिन एक शर्थ है उस बंगले में संतोश नहीं रहेगा अभिनाश तुम होश में तो हो जानते हो तुम क्या कह रही हो मा तुम मुझसे कितनी बार पूछ यू कियो मैं तुम्हें कितनी बार बता हूँ अभिनाश के आभिनाश के बड़े वह संतोष को चिरफ नौकर निई निनकाला गया गलकर मलकी का यह हुक्म अचियों अपने घर में ये घर उस ही मालकीन का है मां और उसका ओकर हूँ मैं तोकेै चूछे और खोकले आदर्श और बेकार के जिकाई whose अभीनाश देख मेरे भाई होगा वही जो तुचाहता है लेकन एक बाद ध्यान से सुन जित घलत हो सकती है लेकन आदर्श कभी खोखले नहीं होते मेरे भाई तो टके के मजदूरों का साथ कविता और आहमत भाई जैसे लावरेसों के लिए लड़ना अपनी मालकी सा घदार मालक इमानदार मजदूर दोटके का नहीं होता लेकन फिर भी अभीनाश अगर तुम इस कदम को गलत समयते हो इसे पास समयते हो तो सब सरमाध है भगवान भाईया मैं आप भी कहता हूं आपका मान जाओ जिद मत करो मान जाओ एक बार मालकीन से माफी मांग लो मैं तुम् आपके मेरे भूले भाई तु जानता नहीं कि तेरा बोड़ा भाई तुकर नहीं जाटता जानतो इसका अंजाम क्या होगा अरे क्या हो जाएगा यहीं होगा कि आज ने तो कल मालकीन मुझकों भी इस घर से बाद निकाल दाएगी और उसके बाद हम सब के सब सड़कों पर मालकीन का नहीं हम जैसों का अधिकार है तुम्हारों तो हर बात पर अधिकार है तो फिर लगवा दो ताले मिलों में बंद करवा दो कार्खानों को भूखा मारो मजदूरों को मुनी से लगवा जाड़ू कलियों में और मास तुआ पथा अभी नाश देख तिरे बड़े अधिकार हैं कि मैं वह अधिकार क्यों रखाँ जिस समय तेरी खुशियों में आग लगाजी मेरा फैसल सुन ऐसे मलकीन ने कहा है पैसे मैं आज इस घर को छोड़ दूगा नहीं हाँ भाईया मेरा भी ऐही ख्याल है इसी में हम सब की बलाई है क्या कहा तू संदोश को इस ब ex, क्यों से निकालगा? तेरी की हमट तो बढगल हो गया? मैं महा नहीं इस ग्यां से मर डालू went तो मैं बहुट कोई दोउस से, मुन्निआ इस गर में नहीं रहेगी, 樂ने तो सकेले को जिंग डालग यहां ऑपर सब साथ में रहेंगे कुछ दिनों की बात हमां तुमें मेरी सोगन अभिनाश को के लमच छोड़ना अभिनाश देख बिन मौसम के जो बादल होते हैं वो जल्दी छट जाते हैं याद रखना और हां महा और मुन्नी के साथ साथ अपनी सेथ का भी ध्यान रखना बेस्ट अट लग माम कैमरा वान टेल करो भाई कैमरा टू सेंटर करो सेंटर अरे कविता जी इधर तो आँ जी क्या है प्रोग्रेम डिरेक्टर तुम्हें कबसे बूछ रहे हैं कोई खास बात किए याद है नित्वतिर कि विल्कुल करण की रादिका लग तहुरेष गया टीए कर दो कर दो कर दो बंसी वाले ने घेर लई अकेरी जुपनियों बरन में गई ये बंसी वाले ने घेर लई बंसी वाले ने घेर लई बंसी वाले ने घेर लई लेकर चोली मारे है बोली करे है वो सथी चोली मैं तो कही थी कही थी कही थी न रही बंसी वाले ने घेर लई बंसी वाले ने घेर लई बंसी वाले लई झाले के बंसी वैँ याले ऱी के उमाइक बंसी वाल वजवक नेताथ सर्द के मारे मर गई मैं था सर्द के मारे मर गई मैं था बावर जो घर गई मैं था सारे रंग फीके पड़ गए उसके रंग में रंग गई मैं था मोरी सखे मैं दिवानी दिवानी मैं दिवानी क्यों भई बंसी वाले निए कविता कहां खो गई थी तुम जिक कुछ नहीं देखे आप प्रोग्रम डिरेक्टर से कह दीजे मेरी तब यह ठीक नहीं है मुझसे यह प्रोग्रम नहीं होगा अरे रचना जी आप और यहां संतोष मैंने तुम्हरे लिए बहुत बड़ी कंपणी में नौकरी ढूंग लिए है अरे हसने की क्या बात है आंटी ने नौकरी से निकाला अगटी जी नौकरी दिलवाने के चक्कर में हैं लेकर माफ कीजेगा रचना जी माया आपकी यह भेंट सुईकार नहीं कर सकता आखर क्यों कि जो काम पूरा करने का मैंने वचन लिया है जब तक उसे पूरा ना कर लो माय अपने बारे में सोच भी नहीं सकता संतोष ने मजदूरों की सोई हुई चेतने को जगाने और वर्ग भेत को मिटाने का पीड़ा उठाया और एक सच्छे खर्मयोगी की तरहां इस काम में चुट गया संतोष की जगाई हुई जोदी दिये से दिया जगाने लगी और देखते ही देखते रोष्णी की वो एक छोटी ची करन बहुत बड़ा पुंच बन गए जिसकी चौन से लक्ष्मी देवी के आँखें चुंधियाने लगी कि सोचकर उनका मन कांप उठा इसलिए एक दिन मैडम आपने मुझे बुलाया हां सुना है तुम अमजद भाई का के स्फिर से खुलवा रहे हो ठीक सुना आपने और एहमद भाई की मौद के माउसे के लिए तुम अफर कॉट में जा रहे हो यह यह भी ठीक सुना आपने और साथ साथ यह भी सुना है कि तुम हमारे मज़ साथियों को उनको अपने हग दिल बना चाहता हूं संतोष हमने हमेशा तुमारा भला चाहा है और हमेशा तुम्हें अपने बेटे की तरह समझारे तुम्हें काम से निकालने के बाद हमें अपने गल्टी का एसास हुआ इसलिए हर जाने के तौर पर ये लाख रुपी है कल से आकर अपना काम समाल। अब कॉर्समित पर्मोशन। युपया ये रिश्वत रिश्वत हमारे समाज हमारे देश की जो दुर्दशा है उसकी जड़ रिश्वत है रिश्वत बस्टचार। मैडम लक्षमी का अपमान ही करते मगर ये ये रहा आपका काला धन। जानते हो हमसे टकराओगे तो तबाह और बरबाद हो जाओगे। वाँ वाँ अभी तो आप मेरी महा बनने का दावा कर रही थी और अभी फासी की धंकी कितने रंग है आपके। मैडम आपके आपके पास इतना धन है इतना धन है इतनी दौलत है जैसे आप उंगलियों पर भी नहीं गिन सकती। और आप उसी दौलत उसी धन के नीचे खुद भी दब चुकी है और आपकी आत्मा भी दब चुकी है। इसलिए किसी गरीब किसी मजलूम की चीखोपुकार आपके कानों तक नहीं पहुंती। संतोष। माइडम आपको धन, दौलत और कुर्सी की जरूरत नहीं अगर जरूरत थाए तो मन की शांती, सुक, जैन और संतोष की जरूरत है। इस संतोष का मंत्र मुझे नहीं अपने मजदूरों को जाकर बेचो। मालक और मजदूर, एक गाली के दोव पर यह हैं। मालक का पैसा, मजदूर का पसीना दोनों परावर के हिस्सेदार हैं, कोई किषी पैसा नहीं करता। माइवपूट। मालक, मालक होता है और मजदूर मजदूर। हाँ यह बाद तुम ठीक से समझ लो वर्ना वर्ना क्या वर्ना पस्ता होगे संतोस भाईया मैडम ने अहमद भाई का केस भी कोड से खारिच करवा दिया लेबर कोड ने हमारी मांगे भी राद कर दी यही नहीं मैडम ने हमारे बहुत से वरकोड को काम से निकाल दिया मैं मैडम के दफ्तर में गया था हाँ हाँ मैडम के दफ्तर में गया था यह उसी का जवाब है साथियो अब सिर्फ एक क्यों पाए है और वो पाए है भूकरताल मरमत कल सूरज उगने के बाद ना तुम्हें कुछ खाऊंगा और ना कुछ प्यूंगा ना जाने क्या होगा अग्वाण मेरे संदोश की रक्षा करना करना मलकिन बड़ी मुश्कल से अर्ताल के आठ आदमी तोड़ पाया हूं कहां है वो बहर है उन्हें अंदर बुलाओ बहुत अच्छा आओ भईयो आओ नमस्ते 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 आप लोगों ने आड़े वक्त में हमारा साथ दिया है वक्त आने पर हम भी आप लोगों के लिए जान की बाजी लगा देंगे देखो यह कुछ रुपिये हैं इन लोगों में बांट दो चलो बाईयो यह आपस में बांट लो थैंक्यू माली शावाश चलो साथ चलो साथियो अभी से काम शुरू कर दो और यह सबसे भारी लिफापत तुमारे लिए शुक्रिया समझ गए न आज रात को तुम्हें क्या करना है जी मालकिन आज रात सिर्फ इनी लोगों के घरों में आग लगी आग अरे आग लगी को जो आग तो इस पाड़ी तो लाओ जल्दी भागो आग आग हाई राम यह बच्चा जो बहुत ही जल गया है नर्स इसका इमीजिटली इलाज करो लो यह भगवाल यह आप केसे लग गई मालकिन आज आदी रात को हमने संतोष को इस बस्ती में घूमते हुए देखा था जूट मालकिन यह देखिए हरी सिंग और संतोष के जोपड़े से यह मट्टी का तेल और यह जली मिशाल निकली है ओ आई सी यह जूट है जूट है मैं जूट नहीं बोल ना हूँ गंगा जलकी कसम मालकिन यह जीब इतफाक है कि उनी लोगों के घर को आग लगाई गई है जो आपके वफदार है करने आए थे संतोष दिन को बहका था इसके बावजूद भी यह सही है कि यह लाख रुपे का बंडल किसी मकान से निकला है मैंडव हविनाश एए हविनाश तू तू क्यों जूट बोल रहा है मैं जूट बोल रहा हूँ और देखी मैडम क्या कह रही है मैं मैं सच कह रहा हूं देखी ने हां जूट मेरे जौपने में लाग रुपय कहा से मेरे पास तो दो वक्त की रोटी के लिए पैसे भी नहीं यह आदमी तुम लोगों का दर्द और फर्याद लेकर हमारे पास आया था तुम आये थे या नहीं संतोष जी आया था शंतोष ने हमें सुझाव दिया अगर एक लाख रुपया हम इसे किला दें तो यह दो महने के बोनस की बात को दबादेगा यह जूट लोग आगर भाई यह लाख रुपया इस मात का सबूत है एहमद भाई ने सौदय बाजी की बात सुन ले थी इससे पहले कि एहमद इस आदमी की बेशर्मी और जलालक की हद देखिए, एहमद भाई को मरवाने के बाद, उसी की मौत का माउजा ये कमपनी से मांग रहा है। संतोष ने हमें ब्लेकमेल करने की कुशिश की, तो हमने इसे नौकरी से निकलवा दिया। इसके बचले में इस आदमी ने हमारी मिलो को ताले लगवा दिये। और हमारे वरकस के जोपरियों को आग लगवा दिये। अब मुझे और कुछ नहीं कहना। अब ओंड मेडम। मुझे वरकस कुछ मुझे और कि लिए ब्रोत क्प्र दे ड्रीक अब शेक गातारी! मुझे वरा हम ब्रोतको करता आप वरा दो मैडम ये लीजे वो रिपोर्ट आपके कहने के मताबिक हमने हर दफ्तर में टेलिफोन करवा दिये अब संतोष भाईया के पास कोई चारा नहीं रहे जागा मैडम सिवाई इसके कि वो कॉरिस में जाकर पत्थर तोड़े श्राबा सविनाश तुम्हें इसी वक्त कंपनी का मैनेजर बनाती हो संतोष को कहीं भी काम नहीं मिलना चाहिए समझे बाभी रचना तो घर चोड़ की चली गई चली गई क्यों चिप्ति चोड़ कर गई यह लिखा है तुम सब लोगों के पापों का प्रैशित करनी के लिए घर चोड़ कर जा रहे हैं मगर कहा गई है संतोष के पास रचना जी अब तुम मुझे यह मत पुछना मैं ही हक क्यों हूं और कैसे आए हर इंसान को अपनी मर्ज़े से जिंदेगी जीने का हक है हा लेकिन हक का नाजाएस फाइदा भी तो नहीं उठाना चाहिए हक काश ये बात अगर तुमने कविद असकी होती है मैं रचना जी से कई बार कहा ज़े लाउड जाई है तो फेरी क्यों नहीं हाती पूलों में पली भी क्यों आपने आपको खचिटा नथ पथरों में मैं पूलों में नहीं पत्थरों में पनी और पत्थर की बेटी आज आपने आपको फूलों में ले आई है मुझे विश्वास कीजिए मालकिन पर सेट जी मुनासिब यही है कि बहस को बीच में ही रोकी है आये चलिए तरस आता है इस पर अब तरस खाने के कोई ज़रूवत नहीं सेट जी आप बैठी है अन्दर कर दो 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 अरे लोगों तुम्हे क्या है या मैं जानू या वो जाने ये किसा मेरा खूंता है या मैं जानू या वो जाने अरे लोगों तुम्हे क्या है तुम्हे क्या है ये किसा मेरा खूंता है या मैं जानू या वो जाने अरे लोगों तुम्हें क्या है या मैं जानू या भो जाने ये किसा मेरा कूँचा है या मैं जानू या भो जाने इधर बिजली चमकती है उधर मीहा बरसता है अकेले दिल तरपता है या मैं जानू या मैं जाने अधर बुल बुल के गाने की भला सैयाद क्या जाने जो आशिक है समझता है या मैं जानू या भो जाने अरे लोगों तुम्हें क्या है या मैं जानू या भो जाने ये किसा मेरा कूँचा है या मैं जानू या भो जाने हमारे मने जीने का तुम्हें क्यों सित्र है इतना हमें किस और जाना है हमें किस और जाना है या मैं जानू या जाने हमारे हाल पर छोड़ो आरे छोड़ो ये हम जर्दी तुम्हारे दिल में क्या क्या है तुम्हारे दिल में क्या क्या है या मैं जानू या वो जाने आरे लोगों तुम्हें क्या है या मैं जानू या वो जाने ये किसा मेरा पूर्दा है, या मैं जानू या वो जाने ईस जलील ने सारा यूनियन का फंड ख लिया और यूनियन को कुंदन के हात्व में बेज दिया विषभया हमको मगवकर दो हमसे भारी भूलों गई हमने इस युनिल लीडर के बैकावे में आकर आपको पत्तर मारे हमें माफकर दो थीक है नतुरम ठीक है ठीक है देखो, आज से तुम लोगों के लीडर संतोर जी हैं मैं, मैं अपने साथें से लगी कब था कुछ भी हो, अब तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी, अभी और इसी वक्त, अब मैं और इंतिजार नहीं कर सकती है इंतिजार करना में चाहिए, कोई जिल्दिस अच्छा से लड़का देखर उससे शादी करना, शादी कर सारा खर्चा में दोगा यूँश बहुत भूली है तुम, क्या कर लगे तुम, हाँ, बोलो मैं कवीता दीवी को बताऊंगी, मैं अपने भाईयों को बताऊंगी, कि तुम ने मेरे जिनकी बरबाद की है मैं सारे दुनिया को चीख-चीख के बताऊंगी, कि तुम जैसे शैतार का असली रूप क्या है Yes, boss क्या, तुम अच्छी तरह से जानते हैं इसके साथ क्या करना Hello, दीदी, मैं मुनी बोल रहे हूँ क्या बात है मुनी? दीदी, खुद्धन बहुत बुराद्मी है वो कुछ भी कहे, उसकी बाते को विश्वात मत करना दीदी अच्छी, लेकिन हुआ क्या मेरे पेज़ यूसका बच्छा है मुनी मुनी मुनी, क्या हुआ, मुनी बोल दीद जिएंगon मुनी किनु सून क mesa मुनी मुनी मुनी, क्या हुआ मुनी कुद्धन पिदी कुद्धन अधिए एमस बोला। एमस अई कहा। अधिए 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 सबू बेटी शरीका ने तुम्हें फोन पर जो कहा था वो संतो उसको बता क्यों नहीं देती वो बात अधुरिया पता जी मैं उसे पोरा करूँगी मैंने संतोष को बहुत दुख दी है यह सबूत हासिल करने के बाद मैं अपने गुनाहों का प्राइश्चत करूँगी येस हलो माज़र कोरतों यह क्या बगवास है साधिका का खून तुमने करवाया है अमाज भाई की मौट की पीछे भी तुम्हारा हात रहे हलो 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 माज़र क्या बगते हो सारी का का खून तुमने करवाया है समझे हलो हलो पस्टर्च अले ये क्या है तुम भी क्यों नहीं हम दोनों जीवन साथ ही बनने वाले हैं मैं तुमारे हर खुशी में शामिल होना चाहती हूँ एतराज है क्या क्यों कमान बोटन जाप हलो सारी का क्खून सारी का क्खून आमजाई की मौत के पीछे तुम्हारा हाथ है आमजाई का क्खून ये किसका मतलब ये सब सही है मेरा क्या होगा कुंदर तुम तो खामखार हो रहा है ये धारे मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता किसी के पास कोई सबूत नहीं कि ये कत्ल माने करवाया लेकिन ये सब तुम्हें क्यों किया मेरे मेरा बच्चा है अब मुझे पता चला कि मेरी बेहन के जिंदगी किस में बरबॉट की खबरदार जो मेरे होने वाले पती की शान में गुस्ता के की तो गोली मार दोंगी क्या तुम मुझे गोली मारोगी तुम उन सारे रिष्टों को भूल गई रिष्टों की दुहाई देते हुए शरम नहीं आती कुरसी के लालेश में तुमने संतोष के साथ क्या किया अपनी बेहन मुनी के साथ क्या होनी दिया इसके जिमदार सरफ तुम हो बहतर यहीं होगा कि तुम अपना खाला मूले कर यहां से दफाव जाओ रिष्टों की दुहाई देते हुए शरम नहीं आती कुर्सी के लालच में तुमने संतोष के साथ क्या किया अपनी बहन मुनी के साथ क्या होनी दिया इसके जिम्मदार सर्फ तुम हो तुम के रहे हैं यही वह प्यरहम कुरसी हरी यहाँ इस Pacific सी बेरहम नहीं होती है यह कुरσι कशियी तो फारना नर्ग कि अशुकर में इसांत ब्रतरैन मﹹं यहां जाता है वो गोनगार मैं हूँ रच्णा जिसने कविता का प्यार चीन कर कुंदन ज़े शातान की गोद में धकेल दिया इस कुरसी के चक्कर में हूँ नहीं हूँ बुच्रिम हूँ जितने मुनीम दीम दियाल पर गवन का इल्जाम लगवाया इस कुरसी के खातिर इस हराम खोर कुषी का अभिनाश मेरे भाई तुम जीत गए हैं तुम जीत गए हैं परना बड़े बड़े लोग कुरसी पर बैठकर छोटे हो जाते हैं और पिर मैं कुरसी का चक्रव्यू तोड़ दिया तुम जीत गए संतोष भाईया आपका टलीफून है हलो है कविता बात क्या है मौत की परचाईया यार मैं बेचैन हूँ आज मैं बेचैन हूँ यार मैं बेचैन हूँ कविता हां कैसी हो अब अच्छी हो जाओंगी आज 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 कैसे किया मैं भूली कब थी हलो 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 हालो हां मुझे तुम से एक जरूरी काम है को तो तुम घर आ सकते हैं हां कब अभी इसी वक्त सब सब ठीक तो है ना मैं जान गई हूँ आहमेद भाई को किसने मारा और किसने मरवाया और मैं जान गई हूँ सरीका के जीवन के सथ किसने खेला किसने कुंदन ने कुंदन मेरे पास तमाम सबूब टेप में है और वो टेप उसे फांसी के भंदे तक पहुंचा सकती है तुम यहां जल्दी चले आना तुम कुंदन एमद भाई के कातिल मेरी पहन मुन्मी के कातिल मैं तुझे तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा पकाड़ इंदो लोगो और ले चलो अमन ठीकाने ले चलो इनको अविनार आव मिरे साथ केप भाई मैं तुमसे कितनी बार कह चुकी हूं मुझे नहीं मालूम है अरे तुम तो मार खाका कर डीट हो चुकी हो तुम्हे मारने से कोई फाइदा नहीं इदर देख इदर देख नादान लड़की अपने संतोश को देख इसे मैं तरपा तरपा कर मालूँगा और तु इसे मार खाता हुआ नहीं देख सकेगी इससे पहले कि तुम्हारा इंजीनियर दम तोड़ दे अमारी जब तूटाएगी SHUT UP! SHUT UP! SHUT UP! Shut up, hit him! नहीं! नहीं! अरे भी जल्भी, अभी तुसने बहुत महार खानी है बहुत महार खानी है, कमार शेरा! संतुर, तुम फीक तो हना? हाँ, हाँ तुम्हे होते है में जो कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा, कवीता तुम मेरी मेरी आवाज में आवाज मिलाओ मेरे साथ काओ बड़े प्यार से सुन रहा है जमाना बड़े प्यार से सुन रहा है जमाना हमारी दुबानी तुम्हारी तुम्हारी कहानियों लगने लगे आजिकल जिंददाने संतोष, क्या हुआ, क्या हुआ, संतोष, संतोष सहले ने इतनी मार खाई तो कुछ नहीं हुआ, माशूप ने आवाज में आवाज नहीं मिलाई, तो बेहुश होगया, खेरा, इसके मुँपर पानी मारो और इसे होश में लाओ, और जब ये होश में आए तो इसे इतना मारो, फिरसे भेहुश हो जाए, नहीं गुद्दन नह भगवान के लिए संतर्श को छोड़ दो, मैं हाथ जोडती हूँ मैं भी तुम्हेरे सामने हाथ जोडता हूँ मुझे सर्फ वो टेप दे दो, जिसमें तुमने मेरी आवास परी है ना, ना कवीता, मत पता ना तुम्हे, तुम्हें मेरी सौगन Kundan भाईया, वो टेप, मेरे पास है गोड, बेरी गोड, रहाओ मेरी गुड़ी-गुडिक सिस्टर, ये टेप मुझे करहता ही पहले इने खोल दो क्योंकि कवीता मुझे अपनी जान सभी प्यारी है कविता को खोल दो संतोश को भी संतोश को क्यों क्यों कि संतोश को जान से प्यारा है जान से प्यारा है तुम्हारा पाफ है साले तुम्हारा पाफ है तुम्हारा पाफ है मेम साब स्रावो टेप देना ये टेप जो तुम्हारा फांसी के फंदे तक ले जाएगा मेरी मुट्टी में बंध है देखो मैं... मैं तुम्हेरा बास हूं मैंने तुम्हे कुरसी दी है वस कुरसी के तू मैंने माँ पहने कर दी है और अप तुम्हारी भाई है जल्दी से कवितार संटोज भीया को खोल दे वर ना इस रिवाल्वर की एक गोली तुम्हारी पांचों इंद्रियों को हमेशा हमेशा किले बर्बाद करक देगी कुट्टे मेरे भाई का ये हाल किया तुने मैं तुझे जिन्दा ने छोड़ूगा देखा अगर तुम गोरी चलाओगे तो तुम्हें फासी हो जाएगी ऐसे देवता समान भाई के लिए मैं एक जनम में तो क्या हर जनम में फासी चर्ण में क्यार हूँ कुंदन वाबू ये ये टेप खाली है सुन के देख लो गयर तो गयर अपने भी है कुंदन सच्चाई कि सड़क को छूट का शमशान घट मत बनाओ अब भी वक्त है हाँ वक्त है बहुत वक्त है इस डिवोरर में छे गोलिया इस सराम खोर संतोष को खत्म करने के लिए ही तो है अब बहुत वक्त है अब बहुत वक्त है वक्त है अब बहुत को बहुत वक्त है इस्चुशच वक्त है अब प्वक्त है संतोष अज़ भाग छलो तर्दोल गटा मेसर रहम हो बिनाष। अर्कावी दाका बंद करदू जा कि आइ कि ए कि वहां आज अ कि आइ साइ रचन न कि मुझे मेरे लिए अपनी अपनी ढ़े जांड तुम्हार लिया मुढ़ना, चितन सक कहिए जाना दगत। रचना! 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 पेरी बहन रचना! यह क्या आप जाप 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 जाप? तरगो है यह उतसपाक सुन डाप हों गहा? किसी को कोई शक नहीं क्या आप कुट्टे हैं आप कमीने हैं कमीने कुंदन बाबू संतोष कानून को अपने हाथ में नहीं लेता लेकिन कुंदन हमेशा कानून को अपने हाथ में लेता है मतलब ये किस रिवोलों पर तुम्हारी उपलियों के निशान और मेरे ये तमाम आदमी चश्मतीज गवा है कि ये कतल तुम ने किया है जोड़ी दर सु CC के रिवाण अपनी आपने पुम्हां jullie मेरे का अपनी मेरे शाltो राक्वाद ने कसा जादो करत। तो इसने इस तो जाल समादा दा यह तो अच्छा था कि यह तमामात यहाँ पर वो नहीं जालब मुझे भी बाह डालता है यह जूट है गल्ट है यह जूट है जच्छा की लाश इस लिए उदर पर तुमरी उगलियों के निशान जूट और सच को सामध करेंगे पंदन बाबू पंदन बाबू तुमने सिर्फ अपनी बहन रच्छा का खून नहीं किया तुमने मेरी बहन मेरी मुन्नी मेरी मुन्नी का खून भी तुमने किया लेकिन इसका सबूत इसका सबूत एक टेप टेप में आपके बेटे की आवास और उसमें इसके पबूल किये हु क्या ये सब सच है झात मलू नीवा खामोश इसका मतलब रचना का कुन तुम ले किया मैं ये सीवक पुलीष्ट ते आप तो छो शराप हलो पुलीष्टेश मह पुलीषरी मन लग लाप के तो हमसे बचाने खामोश लक्षमी देवी इंस्पेक्टर खान इस्पेक्टर यह रही लाश और यह है पिस्टॉल और कातिल मेरा बेटा मेरा मतलब है मेरे बेटे समाल मेरा नौकर संतोष मालकिन यह जूट है जूट कमान याद रखना मालकिन पिस्टा होगी मालकिन तेरे जान की दुश्मन क्यों बनी हुई है चोड़ो मान यह बताओ क्विनाश और कविता का पता चला के नहीं कुछ पता नहीं चला समझ में निया था मैं क्या करूँ चिंता मत करूं मा अपना अविनाश भी मिलेगा कविता भी मिलेगी और लक्ष्मी देवी ने जो फांश ची कफंता मेर लिए तयार Keyarne महसे तोड़ करा तूँगा लक्ष्मी देवी देख लक्ष्मी देवी तेरे माँ है नहीं... मैरी मा तो तू है यह लक्ष्मी देवी मैरी मा नहीं हो सकती है लक्ष्मी देवी ही तेरी माँ है, देख, बैं उसे जाकर सब कुछ बचा दूगी नएएए, हाँ, सब ठीक हो जाएगा, तुम बच जाएगा माँ, यह लौके देख कर, उसकी सोहियो याथ माँ जाग जाएगी हाँ, यह सब जूट है, यह सब सच है सच्चाई और नेकी की दुनिया से मूँ फेर कर, जान और कपट का जीवन जीने वाली औरत अगर सच सुनना चाहती है तो सुन जेसाद्मी के लिए, काचुल का जूटा इल्जाम लगा कर, तुमने फासे का भंदा तयार किया है जानती हो कौन है, वो कोई गैर नहीं, तुम्हारा अपना खून है, तुम्हारा अपना बेटा, क्या बक्ती हो मैं बक्त नहीं रही, तुम्हारी आँखी खोल रही हूँ, संदोश तुम्हारा पहला बेटा है जिसे दिवाली की राच, तुम अपने पती की बाहों में छोड़कर भाग गई थी हाँ नहीं, यह यह नहीं हो समता क्या सबूद है तुमारे पास सबूद यह है वो लॉकेट अरे, माई तो अपने बच्चों के लिए जान तक दे देती है तुम कैसी माँ हो, जब बच्ची की जान लेने पे तुली हुई हो कल, जब जैज, अपना फैसला सुनाकर कलम तोड़ देगा तब तुम अपना खूब जशन मनाना हाँ, खूब जशन मनाना लेकिन इतना ही याद रखना कमला मम्ता के इतिहाद में तुम्हारा अपनाम काले अक्षरा में लिखा जाएगा आप, आप किससे मिलने आईगे जो मिलने को तो कही बार मिला लेकिन मैं ही जनम जली उसे पहचान न सकी जनम जली और लक्षमी देवी लक्षमी देवी नहीं संदोश, मैं तुम्हारे जीवन की रामाहिन की काईके हूँ कही कही तो फिर भी सोदेली थी मैं तो असली थी और असली हूँ लगता है आपने कुछ सपना देखा है मुझे तुम्हारे माने सब कुछ बता दिया है अब सपनों का चक्रवी टूट गया बरसो कांदेरा छट गया जब सच के सीशे में देखा तो मुझे लक्षमी देवी नहीं संदोश की मा, संदोश की मा कमला दिखाई थी कमला, वो कमला जिसने अपने पती का साथ छोड़ दिया वो कमला, जिसने अपने पेटे को एक ऐसी पकडंधी पे ढल दिया जिसके कदम-कदम वे ठोक रहे थी वो कमला जो अपने पेटे के पहने के लिए एक कपड़ा तो ना बुन सकी लेकर हां, खांसी का भंदा जरूर तो यार कर दिया हां हां मैं वही कमला हूँ आज आज हालात के हाथ हो हाँ आप बेबस हैं आप ना तो जूट बोल सकती हैं और ना ही आप सच बोल सकती है मुझे क्या करना है उसका फैसला मैं कर चुकी हूं लागात का वाक खत्म हो गया आने का धन्यवाद हट्यरू सुनो तुमने हमेशा मिझे मालकीन कहा सिर्फ एक बार एक बार मा कहतो पेटे मुलाकात का वक्त मुलाकात का वक्त खत्म हो गया मालकीन मुलाकात का वक्त खत नहीं हुआ पेटे मुलाकात का वक्त आप शुरू हुआ है हाँ जिदर आओ जिदर आओ मा तुम खुद गड़ी चला किया हुआ कुंदर अरे तुमारी आखो में आंसु हाँ मैंने फैसला कर लिया है मा कि कल मैं आपको कानूं के हावाले करतूँगा हाँ संतोश अगर तुमारा बड़ा बेटा है बेरे भी तो बड़ा भाई है तुमे तुमे यह कैसे मालुम हुआ संतोष की माने जो कुछ तुम्हे का है मैंने सब सुन लिया है मा तुम संतोष का अपना लो तुम्हारे गुना तुल जाएंगे मैं भी अपने आपको कानून के हवाले कर दूगा मेरे गुना भी तुल जाएंगे चुदो मा बैठो गाड़ी क्यों रोके? वो सबूत के लिए टेप और कागज़ात शेरा के पास है शेरा? लेकिन सर, लेकिन सर सर के बज़त जैसा मैं कहता हूँ वैसे करो चलो दुराज़ा खुलो जल्दी आउ मा तुम सबूत दूँ शेरा अगर ये बुड़िया ज्यादा चीखे चलाए तो इसका मूँ भी वैसे बनकर देना जैसे आज तक दूसरों का करते आयो कुंदन, मर गया तुमरा बेटा कुंदन अपसर्स तुमरा ये जी बेटा है कुंदन संतोश कुंदन कह रहा था कल संतोश के सारे साथियों को उड़ा दिया जाएगा तो इसका मतलब ये हुआ क्या विनाश कविटा काका हरी सिंग कुंदन के difícil मैं हैं हाँ भाईया मा भी घर पे नहीं है तुम लोगोंने ठाने में Kak juego की kup Nikki लेकिन वात छाने का इंचार्दी नहीं था सुनओ कि तुम कुंदन और शेरा के पीछे मेरे पिछे रहो, कुछ करो, जाओ. जमानत मेरी होई नहीं सकती. हाथियों को छुडाना जुरूरी है, लेकन छुडाओं तो कैसे छुडाओं और जेल की चार दिवारी से भागूं, तो कैसे भागूं? संतोष भाई, तुम्हारे दोनों हाथ जो मेरे बच्चों को खाना क्याते रहें, उन हाथों को जकड़ कर, तो मैं इस कोट्री में कायद कर दिया गया, और लानत है मेरे हाथों पर, क्यों? कि इस कोट्री को ताला भी मैंने लगाया, और सालिट चाबी हावलदार को देनी पड़ी. बच्चे कैसे हैं? बच्चे सरकारी क्वाटर में हैं बाहर, अदालत कल फैसला करेगी, अदालत फैसला कल क्या करेगी, फैसला तो मैं आज ही कर लिया, मतलब? महिने में एक बार कैदियों को जेल के अंदर जशन मनाने की इजाज़त दी जाती, अल्ला कसम ऐसा जशन मनाऊंगा, यह सब देखते रह जाएंगी. मैं समझा नहीं. आज पहली बार, यह तीन तिग्या है ना, यह तीन यक्कों को मारेंगी. पहली बार, तेरी जोपड़ी गलकटियन के पास जेकरनगे सोबरनगे तु का है भरोदास तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली जो दिल से पाक होता है जो रूह से पाक होता है कदम कदम ते उसके साथ अल्ला पाक होता है तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली चार दिन का जीवन है उस हिम्मत से गुजारो गर मुसीबत लियान के घेरे तो उसका नाम पुकारो क्योंके क्योंके तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली कर दो कर दो कर दो जिस वक्त कोई मुस्कुराता चेहरा घबराता है उस वक्त दिल इकबाल का शेर गहराता है खुदी को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है रजा क्या है रजा क्या है तेरी राह क्या है अर बचने की राह हम सोच चुके है रस्ते सारे खुच चुके है क्योंके क्योंके तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली तेरा मल्ला बेवी, तेरा मौल्ला बेवी तेरा मौल्ला बेवी, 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 तेरा मौल्ला ब करना ना तू किसी की परवाद करना ना तू किसी की परवाद तू मन में अब ये ठान ले और बात हमारी मान ले क्योंकि ना अब ये ठान ले चलने बाली है क्योंकि बात बनने बाली है होशिया खावदा होशिया खावदा बाएं भी देखो दाएं भी देखो आएं भी देखो दाएं भी देखो आगे भी देखो पीछे भी देखो गर बात समझना आई हो तो फिर हमारी आख में देखो क्योंके क्योंके हो तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली तेरा अल्ला बेली तेरा मौला बेली तेरा अल्ला बेली तेरा अल्ला बेली तेरा अल्ला बेली मेरा मौन आ बी ऑजसा बेरी संतोष की मदद कर मेरे अल्ला बिस्मिल्ला रह्मार रहीम ला इलाह इल्ला इल्ला इस पर बेरे बस वक्त नहीं जल्दी मेरे स्वाल का जवाब दो कौन से सवाल मेरे साथ ही मेरी कवीता कहा है साथी साथी तो हमारे मालिक के कब्जे में हैं और कवीता उसे तो भी बहुत से हाथों से गुजरना पड़ा है शेरा शेर का बच्चा है देखा मेरा जिस्म है तुम्हारा जिस्म हाथी का लेकं दिल चूहे का क्या मतलब मतलब मारा आगा हाथी का और पीशा गीदल का है मलकिल ये घटिया सी मूर्ती मेरी मा मरने से पहले ले आई थी तुम्हें इनकी इनकी शक्ति का अंदाजा नहीं जहर जहर को मारता है तेरे हाथ में लोहे की मूर्ती है और मेरे हाथ में ये लोहे का हैंडल एक यवार में दो टुकड़े कर दूंगा तेरे साई बाबा के झाल झाल आपाज है और कानून को फिरे खिलाफ कोई सबूत या निशार नहीं मिलेगा अमिराज बाबू आप बारूट से उड़ने जा रहे हैं अपने साही बाबा को याद कर लीजिए हो सेगे तो आपको बचा ले हाँ जिस गोदाम में मेरा परिवार बंद है ना उसे कुछ नहीं होगा क्योंकि मैंने कनेक्शन बदल दिये हैं आज तक मैं तुझे मारने के लिए अपने वक्षाया करता रहा लेकिन अपने ही छोड़ूंगा मूर्क देख तुने अपने ही आदमी को मार ढ़ला परेओ नादान संतोष यहां है कुंदन बहुत तीस मारखा समय तो अपने आपको कि आवाज पे निशाना लगाओगे इस से पहले कि ये कमबक संतोष इस धुमे का सहारा लेकर अपने सास्यों के बचाए हैंगे नेट से गडाउन का ब्लास कर दो उड़ा दो इसे तुम हाँ मैं मैं जानता हूँ ममी अगर तुम संतोष का बरबाद करने से बास नहीं आई तुम सच बोलोगी और तुम्हारा सच मुझे फांसी के तखते बने जा सकता है बड़ी ठीच हो तुम इसलिए मेरी प्यारी ममी मेरे सामने अब तुम्हे सिर्फ गोली सोड़ा देने के लावा और कोई रास्ता लेगा आइम सारी आइम हल्पलेस कुम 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 जिस्ट कुम य senin जिएudsक यके कुम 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 प्राज्ज कुम कुम ठार Nada रह्व कुम क'. कि देख मेरे भूले भाले दोष साथियों के चेरे खोल ये दर्मादा खोल हाँ खोलतू खोलतू अब बचके कहा जाएगा जो मुझे बहुत पहले करना चाहिए था ख़बर्दार जो किसे ने मालकीन पर हाथ उठाया तो इने मत रोक अविनाश आप लोग मुझे जो भी सजादे कम है मुझे अपने पापो का प्राश्चित करने दीजिए नहीं मालकीन नहीं आप अपने हाथों से पेटों को गोड़ी से उड़ा कर अपने पापो का प्राश्चित कर चुकी हैं उस दिन अगर संतोष की बात मेरी समझ में आ जाती तो आज ये नौबत नहीं आती उसने ठीक ही कहा था मालक और मज्दू दोनों बराबर की हिस्तेदार हैं आज से मेरा सब कुछ तुम लोगों का है तुम लोगों का अरे बोलो संतोष भाया जिन्दावाद पुलेस इंस्पेक्टर साहब मैंने बेटे कुंदन का खून किया है मुझे गिरफतार कर लीजिए कानून आपके साथ पूरा-पूरा इंसाफ करेगा जया इंस्पेक्टर साहब अपरादी मैं भी हूँ जरूरत पड़ी तो जेल से भागा है मुझे भी ले चलिए आप फिकर मत कीजिए कानून आपके साथ पूरा-पूरा इंसाफ करेगा मैं मैं सब तुम्हारे साथियों की दोशी हूँ तुम्हारे तुम्हारे स्वर्गी पिता की दोशी हूँ हाँ संतोश कितना सच कहा था तुमने इंसान को जीवन में मन का सुख चैन और संतोश जाहिए मुझे दॉलत तो मिले मगर तुम नहीं मिले बेटा नहीं मिला हाँ मैं जानती हूँ तुम्हे का अधर स्वादी बाप की बेटे हो मुझे मुझे मा नहीं कहोगे मा तुम्हे मुझे मा कहा हाँ मा संतोश पर्मयोगी संतोश को पालने वाली मा हो सके तो तुम भी मुझे माफ करते न पहें माफ करते ला संतोश कविता लिखते हो अपनी कविता भूल गए किस सोच में डूबे हो यही कि कभी एक संतोश होता था शायर वजल बन गई है उसकी कहानी हुआ शीजड़